दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। आज इस वीडियो के माध्यम से एक नया सीरीज शुरू हो रहा है। ये EDUTERIA वार्षिकांक जो 2021 का आ चुका है दोस्तों, इसके रिवीजन सेक्शन को लेकर हम लोग कवर करेंगे। क्योंकि देखिए, हमने आपको EDUTERIA का पहला पार्ट और दूसरा पार्ट दोनों ही खत्म करवाया है, उसके क्यूजेस भी टेलीग्राम पे करवाए हैं और अब यहाँ पे ये कंबाइंड एक साल का कंप्लीट 2021 का करंट अफेयर का सीरीज दे दिया गया है। आप लोग ये बुक मार्केट से ले सकते हैं, साठ रुपये इसका दाम है। लेकिन जिन लोगों के पास पैसे नहीं है, जो थोड़ा सा गरीब परिवार से आते हैं, वो चिंता ना करेंगे, क्योंकि जो भी मैं यहाँ पे क्लास दूंगा उस क्लास का पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो आप लोग वहाँ से भी उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं। तो हम लोग पहले स्टार्टिंग में जो इसके स्टैटिक्स पार्ट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए कि हमारा जो पहला स्टैटिक्स पार्ट्स है वो टोक्यो ओलंपिक और पैरालंपिक को लेकर है, तो उस चैप्टर को एक एक चैप्टर कवर करेंगे स्टार्टिंग से। मैं आपको एक बार थोड़ा सा इसका झलक दिखला देना चाहता हूँ। जैसे कि ये इंडेक्सेस है इसके, तो इंडेक्सेस में पहला जो चैप्टर है हमारा वो टोक्यो ओलंपिक दिया गया है और उसके बाद टोक्यो पैरालंपिक दिया गया है। तो पहले दिन हम लोग कवर करेंगे यहाँ पे टोक्यो ओलंपिक। जैसे कि यहाँ पे ये थ्योरेटिकल पार्ट हम लोग देखेंगे। यहाँ पे थ्योरेटिकल पार्ट देखने के बाद जैसे कि मान लीजिए हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया इसको अगर, तो दूसरे दिन हम लोग देखेंगे टोक्यो पैरालंपिक। लेकिन इससे जुड़े हुए तथ्य नहीं, मैं आपको इसमें जो दिए गए नौ सौ क्वेश्चन का सीरीज है वो भी मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ। यहाँ से देखिएगा कि ये इसका पहला पार्ट है, ठीक है। तो इस प्रैक्टिस सेट को हम लोग रोज करेंगे, है ना। इसमें पचास क्वेश्चन है, तो रोज पचास क्वेश्चन और साथ में इसके पहले चैप्टर को कवर करेंगे, यानी कि एक तरफ से हम लोग स्टैटिक जीके को कवर करते चलेंगे और साथ में इसी वीडियो के माध्यम से, जी हाँ, पचास क्वेश्चन का ये टेस्ट भी लगाएंगे। तो आप लोग के लिए ये इंपॉर्टेंट होगा और बहुत ही यूजफुल होगा, क्योंकि यहाँ से इस बुक से अलग अगर आप देखते करंट पर उठाते भी हैं तो स्पीडी आपके सामने एक बुक होता है। तो स्पीडी और इसको मिलाकर हमने काफ़ी जो एनालिसिस किया है इसमें बहुत कुछ सिमिलर है और वो चीज़ें यहाँ पे क्यूज़ के फॉर्म में दिया हुआ है। आप स्पीडी से भी तैयारी कर सकते हैं। मैं स्पीडी का भी सीरीज आपको टेलीग्राम पे चलवा रहा हूँ। तो सुबह सात बजे स्पीडी का करंट अफेयर आप लोग लगा सकते हैं और इस वीडियो के माध्यम से EDUTERIA का ये सीरीज आप देख सकते हैं। तो अब चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, लेकर चलते हैं पहले थ्योरेटिकल पार्ट पे, उसके बाद हम लोग कवर करेंगे यहाँ पे इस सीरीज के बारे में, इस टेस्ट के बारे में, ठीक है। आप लोग को भी आंसर करना होगा। धन्यवाद। तो यहाँ पे हमारा जो पहला चैप्टर है दोस्तों, अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये है टोक्यो ओलंपिक। तो टोक्यो ओलंपिक को समझते हैं पहले। आप सभी को यहाँ से तो थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट यहाँ से दे देना चाहता हूँ। आज हमारा पहला चैप्टर है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, है ना। इसी तरह मैं आपको पूरे जो है इसमें जितने भी सेट दिए गए हैं उन सारे सेट्स को कंप्लीट भी करवा दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो अपडेट है, यहाँ से आपको मैं थोड़ा सा जूम इन करके दिखलाना चाहूँगा। देखिए, तेईस जुलाई से लेकर आठ अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक के मध्य में टोक्यो जापान में ये बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुआ है। आपको मैं बता दूं कि ये ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो है ना, या फिर ओलंपिक जो है ना, ये दो तरह का होता है, एक शीतकालीन और एक ग्रीष्मकालीन। ग्रीष्मकालीन यानी कि गर्मियों में खेले जाने वाला ओलंपिक, और ये बत्तीसवां संस्करण था इसका। इसको ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन जरूर पूछेगा कि ये कौन सा संस्करण था, तो बत्तीसवां संस्करण था। तेईस जुलाई से आठ अगस्त, ये डेट याद रखिएगा। मतलब कि दो क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट होंगे, मैं आपसे पूछूंगा अभी क्यूज में, आप लोग को आंसर करना होगा। खेल का आयोजन किया गया दोस्तों, इसका शुभांकर जो होता है ना, किसी भी खेल का या किसी भी अगर कोई टूर्नामेंट हो रहा है तो उसका एक शुभांकर रखा रखा जाता है। तो इसका था नाम दोस्तों मिराई तोबा। मुराई मिराई तोबा is the right answer. इसको लिख लीजिए, और मैं तो वैसे आपको ये पीडीएफ दे दूंगा, पीडीएफ आप लोगों को मिलता रहेगा आ, टेस्ट का भी, ठीक है। और ये पीडीएफ आप लोगों को पूरा कंप्लीट बुक का भी दे दूंगा, जो लोग के पास भाई बुक नहीं है वो लोग यहाँ से ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दाम भी नहीं है, साठ रुपये का है, आप लोग ये सीरीज खरीद सकते हैं दोस्तों, आ, मार्केट में अवेलेबल है। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान पूरे दुनिया में एकजुटता दिखाने के लिए ओलंपिक के आदर्श वाक्य, जो कि तीन वाक्यों को चुना गया था इस इस ओलंपिक में, फास्टर, हायर और स्ट्रॉन्गर को बदलकर इस बार रखा गया दोस्तों, या या बदलकर फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर और टुगेदर कर दिया गया, ठीक है। फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर को बदलकर अब ये साथ में टुगेदर भी जोड़ दिया गया, तो ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, इस बात का जो लैटिन संस्करण है मैम, सीरियस, अल्टियस, फोर्टियस और केमिनिटर से मिलता है। तो ये लैटिन वर्ड है इन तीन चारों का, फास्टर यानी कि सीरियस और एल्टियस यानी कि स्ट्रॉन्गर, और दोस्तों यहाँ यहाँ पर हायर और फोर्टियस यानी कि स्ट्रॉन्गर और कम्यूनिटर मतलब कि टुगेदर, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, ये इसी का एक लैटिन वर्ड है। मुख्य विषय इसके क्या रहे हैं, तो यूनाइटेड बाय इमोशन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, एकता जो है बहुत ही संवेदनशील है ना, ऐसे ही कुछ इसका रहा है मुख्य विषय। कुल देश कितने थे इस ओलंपिक खेलों में, तो आपको ध्यान रखना होगा टोटल 206 कंट्रीज शामिल थे। राष्ट्रीय ओलंपिक समिति और शरणार्थी ओलंपिक टीम के सहित यहाँ पे टोटल 206 देश शामिल हुए। कुल देश देखिए, कुल खेल एवं प्रतिस्पर्धाएं जिसमें कि 33 खेल खेले गए और तीन सौ उनचालीस ऐसे कंपटिटिव भी रखे गए, कंपटीशन भी रखे गए तीन सौ उनचालीस। टोक्यो ओलंपिक 2020 में चार नए खेलों को शामिल किया गया। अब ये सवाल यहाँ से बनेगा, आपको पढ़ना कैसे है वो चीज़ों पे थोड़ा सा फोकस रखिएगा ना, तो जरूर आप यहाँ पे सक्सेस हो सकते हैं। ये क्वेश्चन पूछेगा कितने नए खेलों को जोड़ा गया। अब ये खेल को नाम भी जानना है आपका यहाँ पे, जिसमें कि कराटे है, ठीक है, स्के, स्केट बोर्ड है, सर्फिंग है और स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग है। तो ये चार ऐसे खेल है जिसको इस बार पहली बार शामिल किया गया। अगला अगला चलते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर के तौर पे इसको पढ़िएगा ना तो मजा आएगा आप लोगों को, एग्जाम के तौर पे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है। और वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि वीडियो के अंत में हम लोग इसका एक जो पहला चैप्टर का टेस्ट भी करवाएंगे।
ओलंपिक खेलों में पहली बार महिला खिलाड़ी की संख्या लगभग पुरुषों के बराबर रही है, जो कि 48.8% रही है। यह महिलाओं की जो संख्या है लगभग बराबर है, 50-50 का रेशियो देखने को मिल रहा है आपको यहाँ पे। 48.8% जो है महिलाएं हैं यहाँ पे। टोक्यो जो है दोस्तों एशिया का पहला शहर बना जिसने कि दो बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कर दी। ये सन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ नोट कर लीजिएगा यहाँ से। यहाँ ये सन को एकदम याद रखना है, 1964 और 2021। यहाँ दो बार ये ग्रीष्मकालीन है ना, ग्रीष्मकालीन की बात कर रहा हूँ मैं, ये ओलंपिक हो चुका है दोस्तों। अगले पे चलते हैं, यहाँ पे लॉरेल हबर्ड। देखिए क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता चलूंगा, उसको आप लोग नोट भी कर सकते हैं। लॉरेल हबर्ड न्यूजीलैंड ने भारोत्तोलन में महिलाओं के 87 किलोग्राम वर्ग में भाग लिया और ओलंपिक खेलों में ये प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी। नाम नोट कीजिए, ये क्वेश्चन रहेगा ही बिल्कुल कि ओलंपिक खेलों की प्रतिस्पर्धा में पहली ट्रांसजेंडर महिला है ना, जो कि किन्नर होती हैं, तो ये इनका नाम लॉरेल हबर्ड, जो कि न्यूजीलैंड से थी। और वो क्या खेल खेलती हैं, तो ये क्वेश्चन पूछेगा कि लॉरेन हबर्ड जो है, जो कि एक ट्रांसजेंडर है, वो किस खेल से संबंधित है, तो भारोत्तोलन। और किस वर्ग में, तो 87 किलो वर्ग में। बहुत इंपॉर्टेंट था ये क्वेश्चन। अगला पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे टोक्यो, देखिए यहाँ पे चीन ने टोक्यो ओलंपिक 2020 का पहला स्वर्ण पदक जीता था। ये क्वेश्चन बनेगा, हो सकता है कि पूछेगा कि टोक्यो ओलंपिक में सबसे पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला देश, तो याद रखिएगा चाइना। ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ से, याद रखिएगा इसको। चलिए, तो चाइना ने जीता है पहला स्वर्ण पदक, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ से। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा यहाँ पर कि मोमिजी, मोमिजी निशिया जो कि जापान से ही हैं और ये महिला खिलाड़ी हैं और ये स्केट बोर्ड प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता था। तो जापान से पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी तो मोमिजी, मोमिजी निशिया इनका नाम है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा मित्रों, ठीक है। और यहाँ पे ये स्वर्ण पदक जीती हैं। और ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा की अगर हम बात करें तो स्वर्ण पदक जीतने वाली ये सबसे युवा खिलाड़ी भी बनी है, जिनका उम्र यहाँ पर 13 वर्ष और जो कि 330 दिन है, मतलब 13 वर्ष ध्यान रखिएगा, ये इनका नाम है, ठीक है। सवाल अगला बन सकता है यहाँ पे कि बरमूडा और फिलीपींस ने ओलंपिक खेलों में अपना एक पहला पदक जीता। इसमें ये इनके लिए एक नया चीज हुआ दोस्तों, ये जो कंट्रीज है बरमूडा और फिलीपींस ओलंपिक खेलों में अपना पहला पदक यहाँ से जीता। अच्छा, भारत की अब बात करते हैं। देखिए, क्योंकि भारत भी इस बार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है according to the previous games. तो भारत ने टोक्यो ओलंपिक की अगर हम बात करें दोस्तों 2020 में एक स्वर्ण पदक जो कि नीरज चोपड़ा ने जीता था, मैं आपको आगे बताऊंगा, 2 रजत पदक और 4 कांस्य पदक के साथ कुल 7 पदक जीते हैं। टोक्यो ओलंपिक की बात हो रही है, जो भारत का अब तक का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है और भारत ने पदक तालिका में अपना स्थान 48वां रखा है। तो यहाँ से क्वेश्चन यही बनेगा कि भारत का स्थान क्या रहा, तो 48वां रहा, एक स्वर्ण पदक, 2 रजत और 4 कांस्य के साथ ये अपना स्थान 48वें पोजीशन पे बनाए रखा है इन्होंने।
अब देखिए यहाँ पे जो दोस्तों प्रदर्शन की बात करते हैं तो नीरज चोपड़ा के ऊपर चलते हैं। नीरज चोपड़ा जो है सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर के थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीतने वाले देश के पहले ट्रैक और फील्ड एथलीट बने हैं। जी हाँ, और नीरज चोपड़ा ओलंपिक में व्यक्तिगत स्वर्ण जीतने वाले दूसरे भारतीय बने। पहले कौन थे भाई, तो नाम याद रखिएगा अभिनव बिंद्रा, है ना। अभिनव बिंद्रा 2008 में बीजिंग ओलंपिक में उन्होंने जीता था स्वर्ण पदक, ठीक है। और ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ से, पहला और ये दूसरे है नीरज चोपड़ा। ये भारोत्तोलन में थे और ये निशानेबाज में थे, ठीक है। सवाल अगला है दोस्तों यहाँ पे बन सकता है रवि कुमार दहिया के बारे में। ये देखिए रवि कुमार दहिया जो है वो दो बार गत विश्व चैंपियन रूस के जाउर उगवेव से करीब सत्तावन किलोग्राम के फाइनल हराने के बाद ओलंपिक में रजत पदक जीते थे। तो यहाँ से रजत पदक मिला है मित्रों, है ना हमारा। तो एक ही स्वर्ण था इस बार तो भाई, लेकिन जो रजत पदक था यहाँ पे दो थे, तो एक पदक जीता है इन्होंने, या रवि कुमार दहिया ने। और भारत की मीराबाई चानू ये महिला हैं और टोक्यो ओलंपिक 2020 में उनचास किलो वर्ग में ये भारोत्तोलन में रजत पदक इन्होंने जीता है, यानी कि सिल्वर मेडल जीता है। तो एक सिल्वर मेडल जी हाँ दोस्तों रवि ने जीता है और एक मीरा ने जीता है यहाँ पे। अगला अपडेट है दोस्तों यहाँ पे पीवी सिंधु से, जो कि टोक्यो ओलंपिक में चीन की बिंग जियो को हराकर कांस्य पदक जीता था। और यहाँ से चीन का सफर इस सीरीज में टोक्यो ओलंपिक में खत्म हुआ, लेकिन चीन तो बहुत ही आगे गया भारत से फिर, ठीक है। और ये पहली महिला बनी जो कि यहाँ पे दोस्तों व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली, ये दो व्यक्तिगत, देखिए ध्यान रखिए, दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी है पीवी सिंधु। पहले भारतीय थे वो सुशील कुमार और ये दूसरे हैं, यह याद रखेंगे पीवी सिंधु। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें लवलीना बोरगोहेन की, जो कि यहाँ पे भारत महिलाओं में वेल्टर वेट जो कि चौंसठ से उनहत्तर किलोग्राम की श्रेणी में मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता है, है ना कि बॉक्सिंग में इन्होंने ये जीता है क्या, कांस्य पदक। आपको बता दें दोस्तों कि बोरगोहेन, विजेंदर सिंह और एम सी मैरी कॉम के बाद ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली ये तीसरी भारतीय है। तो इनका नाम याद रखिए, लवलीना जो है तीसरी भारतीय बनी है। पहले आपको ध्यान रखिए विजेंदर सिंह और एम सी मैरी कॉम के बाद ये तीसरी बल है मुक्केबाजी यहाँ पे, जो कि कांस्य पदक जीता है, यहाँ पर ओलंपिक में पदक जीता है। भारत ने जर्मनी को पाँच चार से हराकर पुरुष हॉकी में कांस्य पदक हासिल किया और इस जीत ने ओलंपिक में हॉकी पदक के लिए भारत के इकतालीस साल का इंतजार समाप्त कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि बारहवीं बार जब भारतीय पुरुष हॉकी टीम जो है ओलंपिक पदक जीता है और 1980 में अगर हम बात करें तो ये एक इतिहास रहा है, स्वर्ण पदक भी जीते हम लोगों ने, है ना, जिस समय की ये टीम बहुत मजबूत हुआ करती थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कोच का नाम बहुत ध्यान रखिएगा, ये पूछ सकता है एग्जाम में। पुरुष हॉकी टीम का कोच है अभी ग्रैहम रीड।
सवाल अगला है बनेगा आपके यहाँ पे बजरंग पुनिया से। अब देखिए टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों में पैंसठ किलोग्राम की कुश्ती में कजाकिस्तान के दौलेट को यहाँ पे हराकर कांस्य पदक जीता इन्होंने, बजरंग पुनिया। तो एक और कांस्य पदक हमारे हाथ आया। महिला हॉकी टीम में पहली बार ओलंपिक खेलों में सेमीफाइनल की क्वालिफाइड रही ब्रिटेन तीन चार से हराने के बाद टीम ने इनको कांस्य पदक का चुना है। और महिला हॉकी टीम हमारी जो है यह ये कांस्य पदक एक लेकर आई है, एक पुरुष लेकर आया है, ठीक है। अब टीम की कोच है दोस्तों महिला हॉकी टीम की सोड मरीन, यहाँ से आप नोट कर सकते हैं इनका नाम। और महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन है, तो रानी रामपाल। तो ये दोनों जो है ना फैक्ट आपको याद रखने पड़ेंगे, है ना, ये दोनों फैक्ट, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा बनेगा। अब जो है यहाँ पे आपके पास ये तालिका है, तो ये तालिका आप लोगों को मैं आपको बता ही चुका हूँ, है ना, ये तालिका पहले भी क्यूज़ में करवा चुका हूँ, तो ये आप लोग पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा इसको, ठीक है। अब मैं अगर सिर्फ कंट्रीज़ की बात कर लूँ यहाँ पे दोस्तों, तो कंट्रीज़ में अमेरिका सबसे टॉप पे रहा, ठीक है, दूसरे पे चाइना रहा, कुल अठासी पद के सब पद, पद पदक के साथ, और अमेरिका ने एक सौ तेरह पदक जीते हैं। जापान ने अंठावन पदक जीतकर तीसरा स्थान बनाए रखा अपना, और वहीं ग्रेट ब्रिटेन ने पैंसठ पदक जीतकर कुल यहाँ पे चौथा स्थान बनाया। और वहीं भारत की अगर बात करें तो ये अड़तालीसवां स्थान है भारत का, लेकिन सात पदक टोटल आए हैं यहाँ पे, ओके। तो यहाँ से ये चैप्टर होता है समाप्त दोस्तों। अब हम लोग कल पढ़ेंगे या टोक्यो पैरालंपिक, उसी तरह हम लोग ये पूरा बुक कंप्लीट करेंगे जो कि आपके स्टैटिक जीके को यहाँ से ख़त्म करेगा, ठीक है। ये सीरीज फिर परसों हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे दोस्तों ये आपके चर्चित पुरस्कारों को लेकर, सबके बारे में कुछ कुछ जो भी डिटेल दिए गए हैं मैं आपको यहाँ से बताता जाऊंगा, और साथ में एक सेट का क्यूज भी करवाऊंगा। तो चलिए अब क्यूज पे चलते हैं दोस्तों। ये जो सीरीज है ये आपके लिए आज का पहला सीरीज है, और आप भी आंसर यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। हर सवाल का जवाब आपको देना जरूरी है, ठीक है। और मैं पहले क्वेश्चन से शुरुआत करता हूँ, चलिए फटाफट आंसर करेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों, वर्ष 2021 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? हर सवाल के लिए आपको दो से तीन सेकंड मिलेगा, आपको आंसर करना होगा। एग्जैक्टली याद रखिएगा यहाँ पर दोस्तों मरिया रेशा और दमित्री मुराटोव को मिला है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, और ये शांति का नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया है 2021 के लिए, ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू पे। स्ट्रीट वेंडर्स की डिजिटल भुगतान हेतु मंच उपलब्ध कराने के लिए मैं भी डिजिटल 3.0 अभियान किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा, ये पहल दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा, ये पहल शुरुआत किया गया है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, जी हाँ it's a B एंड it's a आवास और शहरी मामले का मंत्रालय, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा फिर से हमारा डी हो जाएगा, यानी कि ए और बी दोनों ही, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। आपको बता दें कि दोस्तों डिजिटल ज्ञान की प्राप्ति के लिए और विशेष अभियान के तहत इसको शुभारंभ किया गया था, ठीक है, आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। और ये नाम याद रखिएगा, मैं भी डिजिटल 3.0 अभियान है ये, ठीक है, मैं भी डिजिटल। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तीन पे, आंसर करेंगे। हाल ही में किस देश ने पहली बार परमाणु पनडुब्बी में जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? हाल ही में किस देश ने पहली बार परमाणु पनडुब्बी में जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? एग्जैक्टली, याद रखेंगे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा रशिया, यानी कि सी नोट कर लेंगे दोस्तों। रूस ने ये पनडुब्बी दोस्तों हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया है, 4 अक्टूबर 2021 को किया था दोस्तों। और रूस के प्रेसिडेंट कौन है? तो व्लादिमीर पुतिन ने, उन्होंने ही कहा था कि जिरकॉन जो है ये ध्वनि की गति से 9 गुना तेज भागेगा, ठीक है। तो ये पनडुब्बी है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल। सवाल नंबर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे दोस्तों। केंद्रीय आवास और शहरी मामले मंत्रालय के द्वारा न्यू अर्बन इंडिया सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय यह M H M M O H U है ना द्वारा उत्तर प्रदेश के शहर लखनऊ में किया गया। A is the correct answer. और दोस्तों आपको बता दें कि इंदिरा गांधी जो प्रतिष्ठान है वहां पर सम्मेलन किया गया। यह नोट कर लीजिएगा दोस्तों, आज़ादी at the rate seventy five note कर लीजिएगा। और यह एक नया शहरी, भारत का शहरी परिदृश्य में बदलाव करने का योजना भी था दोस्तों, ये आयोजन किया गया था यहाँ पर, ठीक है। तो ये फैक्ट याद रखिएगा, आंसर कर लीजिएगा ए लखनऊ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों योगी आदित्यनाथ, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर होती हैं। सवाल नंबर चलते हैं 5 की तरफ दोस्तों। न्यूयॉर्क में आयोजित यूएसए ओपन 2021 के पुरुष एकल विजेता कौन रहे? अब देखिए सवाल क्या है कि जोड़ेगा, कनेक्ट करेगा आपको यहाँ पर, है ना। न्यूयॉर्क यानी कि यूएसए से संबंधित है, एक तो ध्यान रखिएगा। और ये दोस्तों यूएसए ओपन हो रहा है और ये कहाँ होता है तो यूएस में होता है, ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यूएस का जो कैपिटल सिटी है दोस्तों वाशिंगटन डीसी होता है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ की करेंसी डॉलर होती है। यहाँ पे अभी प्रेसिडेंट कौन है तो जो बाइडेन है। तो पुरुष एकल विजेता कौन रहे हैं भाई इस खेल से जुड़े हुए, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा it's a 5 का डी, या डेनियल मेदवेद, ठीक है, ये आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि खेल से और आगामी खेलों से जुड़ेगा सवाल यहाँ पे, तो मैं आपको आगे करवाऊंगा उन सब के बारे में भी। सवाल नंबर 6 दोस्तों, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के किस राज्य में भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा की विकसित की गई है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों इट्स ए राजस्थान में। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और दोस्तों यहाँ की कैपिटल सिटी जयपुर होती है। दोस्तों कलराज मिश्र जो है यहाँ के गवर्नर हैं अभी फिलहाल। सवाल नंबर चलते हैं 7 पे दोस्तों, आंसर करेंगे। तमिलनाडु सरकार ने 11 सितंबर को किसकी पुण्यतिथि पर महाकवि दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है?
आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, सुब्रमण्यम भारती। नोट कर सकते हैं दोस्तों, तमिलनाडु महाकवि दिवस मनाने का फैसला किसने लिया है? तो यहाँ के मुख्यमंत्री ने लिया है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो स्टालिन है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, एम के स्टालिन, ठीक है, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री है। चलिए आप मुझे ना कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा who is the governor of Tamil Nadu. Important fact है, यहाँ से नोट कर लेंगे। सवाल नंबर एट पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे भारत ने भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरिफायर टावर का निर्माण कहाँ किया गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट का यहाँ पर। बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स अ बी, नोट कर लीजिएगा चंडीगढ़। दोस्तों चंडीगढ़ के सेक्टर 26 में, और यहाँ पर ट्रांसपोर्ट चौक है। जी हाँ दोस्तों, देश का सबसे ऊंचा टावर यानी कि वायु शोधक यंत्र है ये, एक एयर प्यूरिफायर जो है ये क्या है, वायु शोधक यंत्र है। इसको बनाकर तैयार कर दिया गया है। इसकी ऊंचाई कितनी है ये क्वेश्चन पूछ सकता है, तो 24 मीटर है इसकी ऊंचाई। खास बात यह है इसमें कि दोस्तों इसमें फिल्टर के बदले की जरूरत नहीं है, बदलने की कभी जरूरत नहीं है। आधुनिक तकनीक पर यह बना है वायु शोधक यंत्र, ठीक है। चलिए स्पीडी पंखा भी इसको कहते हैं। सवाल नंबर चलते हैं नौ पे दोस्तों, आंसर करेंगे यहाँ पे। चलिए दोस्तों क्वेश्चन है कि यूएसए तथा जापान के अतिरिक्त हाल ही में भारत ने किस देश के साथ पहली बार टू प्लस टू वार्ता आयोजन किया है? जी हाँ, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे यूएस तथा जापान के अतिरिक्त हाल ही में भारत ने किस देश के साथ पहली बार टू प्लस टू वार्ता आयोजन किया है? तो आंसर कर लेंगे दोस्तों, इट्स अ बी, ऑस्ट्रेलिया के साथ। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ये टू प्लस टू वार्ता शुरू हुआ है और ये दोनों ही रक्षा और विदेश मंत्रालय के ऊपर काफी चर्चा होगी। यहाँ पे भारत के विदेश मंत्री कौन है दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। सवाल नंबर दस पे चलते हैं दोस्तों, यूएस ओपन 2021 में महिला एकल विजेता कौन रही है? मैंने पुरुष का बताया अभी, अब इधर महिला का बताइए आप लोग। दस का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's A Emma Raducanu, A is your correct answer. Note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ से। और ये रादुकानु ने यूएस ओपन जीता है और तिरपन सालों का ये रिकॉर्ड भी बताया जाता है कि इन्होंने अपना हासिल किया है, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण कहाँ किया गया है? आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स अ डी, उत्तराखंड में किया गया है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, ये उत्तराखंड में खोला गया है और ये भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी है। ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन यहाँ पे उत्तराखंड में किया गया। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री बने हैं दोस्तों पुष्कर सिंह धामी। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे नए गवर्नर भी चुने गए हैं, जी हाँ, कैप्टन गुरप्रीत सिंह, है ना, गुरप्रीत सिंह, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सवाल नंबर चलते हैं बारह पे दोस्तों, छात्रों की भाषा संबंधी बाधा को दूर करने के लिए किस संस्थान द्वारा हाल ही में प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया गया?
एग्जैक्टली ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, it's a B is your correct answer. जी हाँ, IIT Bombay, IIT Bombay note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे। और आपको बता दें कि 14 सितंबर 2021 को हिंदी दिवस के अवसर पर ही इसको शुरू किया गया प्रोजेक्ट उड़ान। इस परियोजना को दोस्तों उद्देश्य उच्च शिक्षण संस्थानों में शामिल किया गया और इसके दौरान इसके सामने आने वाली भाषाई बाधाओं को दूर किया जाएगा। ये आईआईटी बॉम्बे ने ये कारनामा किया है। सवाल नंबर 13 पे चलते हैं दोस्तों। अमेजन द्वारा भारत में किस राज्य में ऑल वुमेन डिलीवरी स्टेशन की शुरुआत की जाएगी? तेरह का उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे it's a सी, गुजरात में। सी गुजरात में। आप लोग भी आंसर कमेंट कीजिए, जैसे दो से तीन सेकंड के अंदर आप लोग को आंसर कर देना है इधर। अमेजन इंडिया गुजरात में ये करे। गुजरात के सीएम कौन बने हैं भाई यहाँ पे? नए अभी सीएम बने हैं यहाँ पे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, भूपेंद्र भाई पटेल, ठीक है। आप मुझे कब यहाँ पे सेक्शन में बताइएगा कि who is the governor of Gujarat. Amazon दोस्तों एक ई कॉमर्स की कंपनी है जो कि भारत में अब ऑल वुमेन डिलीवरी स्टेशन का शुरुआत करने जा रही है दोस्तों, ठीक है, आंसर कर लीजिए। सवाल नंबर चौदह पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे। हाल ही में हुई नियुक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो देखिए नियुक्ति यानी कि कौन क्या है से क्वेश्चन जरूर बोले पूछेगा एग्जाम में, तो आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे दोस्तों। जी हाँ, फोर्टीन का it's a D, उपयुक्त सभी जो है यहाँ पे ये सभी सही हैं, ठीक है। जी हाँ, गुरमीत सिंह बने हैं उत्तराखंड के राज्यपाल, मैंने अभी आपको बताया। और आर एन रवि, मैंने एक सवाल पूछा था कल आप लोगों से कि किस राज्य के राज्यपाल बने हैं, तमिलनाडु के बने हैं। भूपेंद्र पटेल जो है मुख्यमंत्री बने हैं गुजरात से, ठीक है। सवाल नंबर पंद्रह दोस्तों, पुस्तक है गीता गोविंदा जयदेवा डिवाइन ओडिशी, ओडिशी। तो ये ध्यान रखिएगा इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो ये भी मैंने आपको कल करंट अफेयर में करवाया हुआ है। तो आप लोग जो वन लाइनर चार सौ क्वेश्चन करंट दिया है मैंने, वो कंप्लीट देख जाइएगा, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो, है ना, छोड़ने वाला कोई क्वेश्चन है नहीं वहाँ पे आपका। तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर पंद्रह का, जी हाँ नोट कर लेंगे, A is your correct answer, Utpal K Banerjee is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं सोलह पे दोस्तों। क्वेश्चन है केंद्रीय पर्यावरण एवं वन जल वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया प्राण पोर्टल का संबंध किससे है? अब बताइए, जो मैंने 400 क्वेश्चन करवाया था उसमें प्राण पोर्टल के बारे में बताया था कल, अगर जिस छात्र ने वो वीडियो देखा होगा तो वो आंसर करेगा यहाँ पे, ठीक है। सोलह का उत्तर सी हो जाएगा, वायु प्रदूषण के नियम को यहाँ पे नियम के लिए बनाया गया दोस्तों। सवाल नंबर सत्रह दोस्तों, राज्य किस राज्य सरकार के द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई? ये भी क्वेश्चन आपको कल डाला है 400 क्वेश्चन है, बाजरा मिशन याद रखिएगा दोस्तों, आंसर कर लेंगे सत्रह का यहाँ पे। जी हाँ, A Chhattisgarh is the right answer. Chhattisgarh के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, अनुसुईया उइके हैं यहाँ की गवर्नर। दोस्तों भुवनेश्वर सॉरी यहाँ पे रायपुर जो है इसका कैपिटल सिटी होता है। सवाल नंबर चलते हैं अठारह पे।
कौन सा देश सभी नवनिर्मित घरों में इलेक्ट्रिक वाहन चार्जर की स्थापना अनिवार्य करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? 18 का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, it's a C, England is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, नया कानून इंग्लैंड को दुनिया का पहला देश बना दिया है और सभी नए घरों में ये ईवी चार्जर की आवश्यकता होगी यहाँ पे, या इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर की आवश्यकता होगी यहाँ पे, उन लोगों की मदद करने में जो कि विश्वास को बढ़ावा भी दे रहा है। और इंग्लैंड में कई घरों में ऑफ स्ट्रीट पार्किंग भी बनाया जा रहा है, जो कि गैरेज नहीं होगा वो। सवाल नंबर चलते हैं 19 पे दोस्तों, आंसर करेंगे। भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया की पहली त्रिपक्षीय विदेश स्तरीय बैठक आयोजन किस देश में किया गया? 19 का उत्तर करेंगे दोस्तों, ब्रिटेन में किया गया। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया की ये पहली त्रिपक्षीय, त्रिपक्षीय बैठक हुई है, जो कि विदेश मंत्रियों की स्तरीय बैठक कहलाई जा रही है, तो ये ब्रिटेन में हुआ है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। और ये जी सेवन यानी कि ग्रुप सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक है, ठीक है, और ये यहाँ पे इसी में हुआ है त्रिस्तरीय बैठक, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 20 पे। किस देश ने मंगल ग्रह पर अपना मार्स रोवर झुरोंग को सफलतापूर्वक लैंड करने की उपलब्धि हासिल की है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, इट्स ए चाइना ने। जी हाँ, ये भी कल, कल क्वेश्चन 400 क्वेश्चन में मैंने डाला हुआ है। और चाइना नेशनल स्पेस एजेंसी दोस्तों आपको बता दें कि ये आपको बता दें कि ची, चू रोंग रोवर इसका नाम है दोस्तों, झुरोंग जिसको कहा जा रहा है, चीन के पौराणिक अग्नि और युद्ध के देवता कहे जाते हैं। शनिवार को मंगल पर सफलतापूर्वक लैंड किया इन्होंने, और रोवर एक छोटा सा अंतरिक्ष रोबोट होता है, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा, चाइना का है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 21 पे। हाल ही में छात्रों को शैक्षणिक अवसर प्रदान करने हेतु किस मंत्रालय संस्थान ने लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? 21 का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे भारतीय सेना ने किया है। C is the right answer. और ये क्वेश्चन BPSC में पूछा जाएगा, तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से। सवाल नंबर 22, 11 फरवरी 2021 को किस व्यक्ति को पुण्यतिथि पर समर्पण दिवस मनाया गया? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 का यहाँ पे नोट कर लीजिएगा सी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के पुण्यतिथि पर यह समर्पण दिवस मनाया गया। समर्पण दिवस, Pandit Deendayal Upadhyay, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 23 पे। भारत के किस शहर में कुत्तों के लिए विशेष ब्लड बैंक स्थापित किया गया है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों लुधियाना। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ, ये प्लाज्मा डोनेट करेगा, प्लेटलेट्स देगा, आरबीसी देगा। लुधियाना के Angad Dev veterinary and the animal science universities, ये एक संस्था है जहाँ पर कुत्तों के लिए ब्लड बैंक स्थापित किया गया है। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है लुधियाना। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 24 पे, आंसर करेंगे। When God is a traveller के लिए अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2020 किसे सम्मानित किया गया है?
24 उत्तर बहुत इंपॉर्टेंट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा लीजिएगा। When God is a traveller, ये क्वेश्चन कल भी आपको 400 वाला पीडीएफ में दिए हैं, 400 का जो सुबह दिए हैं ना 8 बजे, तो उस वीडियो में आपको बताया है सारा क्वेश्चन। 24 का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, A is your correct answer. और मैं आप लोगों को बोलता हूँ ना कि जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ करंट में, ये प्रूफ दे रहा हूँ मैं यहाँ पे आप लोगों को, एक प्रूफ दे रहा हूँ कि यही सब क्वेश्चन आप लोगों को मैगजीन में दिया जाएगा, चाहे स्पीडी में दिया जाए, EDUTERIA में दिया जाए, वही सब क्वेश्चन मैं जो आपको करवाता हूँ। और आप लोग विश्वास नहीं मानते हैं तो देखिए यहाँ पे पैसे लगाकर पढ़ना है, ये आपकी जिम्मेवारी है, पैसे लगाकर पढ़िए, ठीक है। तो आप लोग को लगेगा कि हाँ ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, और जब फ्री में चीज़ें दी जाती हैं तो आप लोग को लगता है कि सर तो ऐसे पढ़ा देते हैं, तो ऐसा मत सोचिएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ मैं आपको सारा बहुत सारा चीज़ बता चुका हूँ। चैनल पे आप लोग विजिट कीजिए, जाइए देखिए, तो आपको समझ में आएगा। भारत की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना कहाँ स्थापित किया जाएगा? 25 का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, B is your correct answer. Ladakh का कैपिटल सिटी है लेह, और ये भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना यहाँ पे स्थापित किया जाएगा, लेह लद्दाख। सवाल नंबर 26 दोस्तों, किस राज्य सरकार के द्वारा कौशल्या मातृत्व योजना की लॉन्च किया गया है? 26 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, Orissa, Chhattisgarh is the right answer. Chhattisgarh सरकार के द्वारा दूसरी संतान होने पर बालिका का जन्म होता है तो आपको पाँच हजार रुपये की एक मुफ्त राशि प्रदान की जाएगी, और ये योजना पर पूरा व्यय छत्तीसगढ़ सरकार करने जा रही है। या अगर आपका दूसरा संतान जो है वो लड़की होती है, या पहला संतान भी लड़की है और दूसरा संतान भी लड़की है, तो आपको यहाँ की सरकार के द्वारा पाँच हजार रुपये ये दिया जाएगा। सवाल चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सत्ताईस की तरफ, ठीक है, सत्ताईस पे चलते हैं, आंसर कीजिएगा। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन है। बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ए चालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। यह 132 देशों की ये अर्थव्यवस्थाओं में शामिल किया गया भारत को चालीसवां स्थान ये मिला है। बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत का स्थान रहा है चालीसवां, ठीक है। और ये पिछले वर्ष 246 पे था, ये खसक कर अब चालीस पे आ गया है। सवाल नंबर अट्ठाईस पे चलते हैं दोस्तों। फरवरी में यहाँ पे फरवरी में 2021 में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अनुसार फरवरी 2021 में जारी जस्टिस रिपोर्ट 2020 में बड़े राज्यों में शीर्ष राज्य को शीर्ष स्थान मिला है। बिल्कुल 28 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, B is your correct answer, Maharashtra is the right answer, B is the correct answer, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहा। सवाल नंबर चलते हैं उनतीस पे दोस्तों। फरवरी 2021 में फरवरी 2021 में किस राज्य में तीन दिवसीय मांडू महोत्सव का आयोजन किया गया? उनतीस का उत्तर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे सी, मध्य प्रदेश।
तेरह से लेकर चौदह फरवरी 2021 में ये मांडू महोत्सव मनाया गया। मांडू एक वहाँ का राजा हुआ करता था दोस्तों, जहाँ पर इनके उपलक्ष्य पर ये त्यौहार मनाया गया है दोस्तों। तीन दिवसीय त्यौहार था। सवाल नंबर तीस, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तीस का उत्तर कीजिएगा। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हर सवाल के पीछे तीन सेकंड का समय है, आंसर करके जाइएगा। It's a B is the right answer, it's S N Subrahmanyam. Note कर सकते हो दोस्तों, एस एन सुब्रमण्यम। सवाल नंबर चलते हैं इकतीस पे दोस्तों। श्रम आंदोलन से जुड़ा हुआ संग्रहालय भारत के किस राज्य में खोला जाएगा? It's a Kerala is the right answer, C is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, देश का पहला श्रमिक आंदोलन संग्रहालय है, केरल में खोला जाएगा। अल्लप्पझू है ना, अल, अल्पुझा, अलप्पुझा जगह का नाम है यहाँ पे, यहाँ पे ये खोला जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बत्तीस पे, आंसर करेंगे। जैव विविधता संरक्षण पर ध्यान केंद्रित करने हेतु चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन का आयोजन किस देश के द्वारा किया गया है? बत्तीस का उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे ए, फ्रांस के द्वारा। A is your correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, जैव विविधता की रक्षा पर ध्यान देना है, इसका केंद्रन one planet summit for the biodiversity इसका थीम रहा। आपको बता दें कि दोस्तों इसका आयोजन 11 जनवरी 2021 को किया गया, ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं तैंतीस पे दोस्तों, आंसर करेंगे। जनवरी 2021 में दुनिया के सबसे प्राचीन गुफा चित्र को खोजा लगभग 45,500 साल पुरानी किस देश में की गई? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों तैंतीस का उत्तर D, Indonesia is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, इंडोनेशिया के एक द्वीप पर यह गुफा है जिसमें कि 45,500 साल पहले जंगली सुअर की पेंटिंग की जानकारी मिली थी और इंडोनेशिया के दक्षिण सुलावेसी द्वीप में गुफा में ये पेंटिंग का पता भी लगाया गया। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता होती है। सवाल नंबर चलते हैं चौंतीस पे दोस्तों। समुद्री खोज की क्षमता बढ़ाने के उद्देश्य से तटीय अनुसंधान वाहन सागर अन्वेषिका का जलावतरण किया गया जो कि बंदरगाह पर किया गया था। वो कौन सा बंदरगाह था? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, it's a सी, चेन्नई बंदरगाह। यह कोस्टल रिसर्च व्हीकल सागर अन्वेषिका है ना, अन्वेषिका है ना, इसका जलावतरण किया गया है दोस्तों कहाँ पर? चेन्नई बंदरगाह पे, ठीक है। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं हमारे हर्षवर्धन, और ये चेन्नई बंदरगाह पर तटीय अनुसंधान यानी कि कोस्टल रिसर्च व्हीकल सागर अन्वेषिका का जलावतरण किया गया दोस्तों यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं पैंतीस पे। किस फार्मूला वन ड्राइवर को ब्रिटेन की महारानी ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे पैंतीस का, जी हाँ, D is your correct answer, Lewis Hamilton. Note कर सकते हैं यहाँ से, जी हाँ, लुइस हैमिल्टन। सवाल इंपॉर्टेंट है। सवाल नंबर चलते हैं छत्तीस पे दोस्तों। भारतीय रेलवे द्वारा विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन किया गया जिसे नाम दिया गया था।
तो 36 का उत्तर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे नोट कर लेंगे। 36 का आंसर कर लेंगे सी, लाइफलाइन एक्सप्रेस, जीवन रेखा एक्सप्रेस कहते हैं इसको हिंदी में। यह दोस्तों आपको बता दें कि ये उन्नीस सौ इक्यानवे में जी हाँ शुरू किया गया था, जो कि दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का ये उसको गौरव भी प्राप्त है। लेकिन भारतीय रेलवे द्वारा विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन किया गया था, इसका नाम था दोस्तों लाइफलाइन एक्सप्रेस। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, सवाल नंबर चलते हैं सैंतीस पे। निम्नलिखित में से किस भारतीय एयरलाइन कंपनी की all one women pilot team ने उत्तरी ध्रुव पर 16,000 किलोमीटर लगातार उड़ान भरकर इतिहास रचा है? बिल्कुल सैंतीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो सैंतीस का आंसर ए कर लीजिएगा, Air India is the right answer, note कर सकते हैं दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं अड़तीस पे दोस्तों। किस राज्य सरकार ने कृषि क्षेत्र में मिट्टी और जल की जांच के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत की है? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर करेंगे यहाँ पे इट्स अ, जी हाँ नोट कर लेंगे, it's a B, Karnataka is the right answer. ठीक है, कर्नाटका के सीएम का नाम, गवर्नर का नाम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ, बी एस येदियुरप्पा ने बेंगलुरु में 40 कृषि संजीवनी वैन को हरी झंडी दिखाई थी, लेकिन बी एस येदियुरप्पा अब यहाँ के मुख्यमंत्री नहीं रहे। ठीक है, अब नए मुख्यमंत्री वहाँ बने हैं कर्नाटक में, उनका नाम बताइएगा हमें। सवाल नंबर चलते हैं उनचालीस पे दोस्तों। निम्नलिखित में से किस नदी पर दौधन बांध का निर्माण किया गया? <coughs> सॉरी, आंसर करिएगा दोस्तों, ये केन बेतवा नदी है। बेतवा नदी दोस्तों मध्य प्रदेश की नदी है, ये नदी लिंक कहा जाता है इसको, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चालीस पे। किस वर्ष तक भारत को उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की घोषणा केंद्रीय रसायन मंत्रालय ने की है? आंसर कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे दस क्वेश्चन और है, आंसर सभी करके जाइएगा। और देखिए जो रोज आप लोग को ये सीरीज दिया जाएगा है ना, आपको रोज ये सीरीज पढ़ना है, तो रोज इसको अपडेट करेंगे आप लोग के लिए एक सीरीज यहाँ पे। और एक सेट टेस्ट आठ बजे चलेगा, जो कि आपका भी EDUTERIA से ही चलाया जाएगा। तो थोड़ा लास्ट में ये सब बुक भी पढ़ लेना चाहिए, काफ़ी सीरीज हमने आपको करवाए हैं, तो इन सभी सीरीज को भी कवर किया जाएगा। ठीक है, कुछ घटना चक्र के भी सीरीज लेकर आएंगे BPSC को लेकर, तो इसी तरह से ये सीरीज चलता रहेगा। चूँकि मैं थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम में हूँ, लैपटॉप नहीं है मेरे पास अभी यहाँ पे, और ना ही मैं अपने क्लास को दे सकता हूँ आप लोगों को यहाँ सामने आकर, तो इसलिए सीरीज जो है मोबाइल पे ही आपको अपडेट किया जा रहा है। तो सपोर्ट करें, सहयोग करें। आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे B is the right answer, 2023 is the right answer. आत्मनिर्भर बनने के लिए घोषणा किया गया रसायन मंत्रालय के द्वारा दोस्तों। सवाल नंबर इकतालीस, दूसरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स का उद्घाटन हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा किया गया।
इकतालीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a B Gulmarg में, ठीक है, गुलमर्ग में। प्रधानमंत्री मोदी ने जितने भी अभी जितनी योजनाएं या कार्यक्रम शुरू किए उसको ध्यान में रखिएगा। अभी आपको बता दें कि गुलमर्ग जो कि दूसरे खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों का उद्घाटन हुआ है और इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि जम्मू कश्मीर को शीत खेलों का गढ़ बनाया जाएगा और ये एक अहम कदम है, यहाँ से अभी एक नई शुरुआत हो रही है, ठीक है। और इन खेलों में 27 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को जो खिलाड़ी है वो हिस्सा लेंगे, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बयालीस पे। फरवरी 2021 में किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्धाभ्यास का सोलहवां संस्करण संपन्न हुआ है? आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे it's a B, Bharat और अमेरिका के बीच। सवाल नंबर तैंतालीस दोस्तों आंसर कर लीजिएगा निम्नलिखित में से, जी हाँ। और ये आपको देखिए जो भारत जो है यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके लिए, कौन सा एयरपोर्ट दुनिया का पहला स्मार्ट रेडिंग एयरपोर्ट बना है? तो आंसर कीजिएगा दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, C is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं चौवालीस पे। चैलेंज वन उपग्रह निम्नलिखित में से किस देश का पहला उपग्रह है जो कि रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है? चौवालीस का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a B, Tunisia is the right answer. B Tunisia is the right answer, note कर लीजिएगा, नोट कर लेंगे दोस्तों। ट्यूनीशिया बना है, यह इसका पहला उपग्रह था जिसे कि टेलनेट दूरसंचार समूह के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? टेलनेट, याद रखिएगा टेलनेट है ना, टेलनेट। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पैंतालीस पे। बी बी I N motor वाहन समझौते में निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं है? 45 का आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, C is the right answer, Myanmar. Note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे C is the correct answer. दोस्तों म्यांमार की राजधानी और करेंसी क्या है? आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, आप लोग को आंसर करना होगा इधर, ठीक है, आंसर जरूर कीजिएगा, ठीक है। देखिए नैपीदा तो यहाँ की कैपिटल सिटी है, लेकिन करेंसी चलिए बता दीजिए आप लोग, है ना। पहले इसको वर्मा भी कहा जाता था म्यांमार को। और ये सारे इसके आंसर यहाँ पे दिए गए हैं सभी क्वेश्चन के, ये पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा अभी टेलीग्राम पे भी, तो आप लोग जरूर इसको देख लीजिएगा। छियालीसवां कार्बन वॉच ऐप को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है। छियालीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ नोट कर लीजिए, it's a B Chandigarh, note कर लीजिएगा। और जो वन लाइनर का सीरीज आपको दिया है मैंने 400 क्वेश्चन का, वो बिल्कुल रट मारिएगा, उससे क्वेश्चन बाहर एकदम छुएगा नहीं पूरा इस तीन चार महीने का, है ना, तो रट मारिए। देखिए वही सब क्वेश्चन यहाँ भी डाला गया है, आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा तो मैं सब क्वेश्चन दिखला ही रहा हूँ यहाँ पे। कार्बन वॉच ऐप लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों, यह नोट कर लीजिएगा यहाँ पे छियालीस का बी चंडीगढ़, चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ होती है, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी सेवन पे।
यूनेस्को द्वारा की गई ई नाइन का पहल का संबंध किस क्षेत्र से है? यूनेस्को द्वारा पहल की गई है ई नाइन, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है यूनेस्को। तो आपको बता दें 47 का आंसर कर लीजिएगा बी, ऊर्जा से संबंधित है। सवाल नंबर 48, रासायनिक हथियार निषेध संगठन के बाहरी लेखा परीक्षा के रूप में किसे चुना गया है? तो आंसर कर लीजिएगा 48 का दोस्तों यहाँ पे it's a B, Girish Chandra Murmu को। ये भी क्वेश्चन कल करवाए हैं आप लोग को, कल नहीं मतलब सुबह 8 बजे वो सीरीज दिए हैं, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा, पूरा 400 क्वेश्चन का सीरीज है वो। सवाल नंबर 49, युद्धाभ्यास के दौरान किस देश की पनडुब्बी के आर आई नागला गुम हो गई है, जिसकी खोज के लिए ऑपरेशन तेमान शुरू किया गया है? 49 का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a C, Indonesia is the correct answer. जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 50 पे। यूनेस्को ने दोस्तों आंसर करिएगा यहाँ पे, यूनेस्को ने विश्व पुस्तक राजधानी 2021 के रूप में किस शहर को नामित किया है? सबसे स्टार मार्केबल क्वेश्चन लास्ट में दिया है। यूनेस्को प्रत्येक वर्ष विश्व पुस्तक राजधानी यानी कि वर्ल्ड बुक कैपिटल नामित करता है। यह पुस्तक राजधानी 23 अप्रैल को एक वर्ष की अवधि के लिए जारी किया जाता है और इस वर्ष जॉर्जिया की राजधानी यह तिब्लिसी, नोट कर सकते हैं दोस्तों, जॉर्जिया की राजधानी तिब्लिसी, ये नोट कर सकते हैं। B is the correct answer, जो कि विश्व पुस्तक राजधानी 2021 के रूप में नामित किया गया है। तो B is your correct answer. दोस्तों इन सबके आंसर यहाँ पे आपको दिए गए हैं इस पीडीएफ में, आप लोग यहाँ से मैच भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये सीरीज यहाँ पे आज का पहला खत्म हुआ, कल हम लोग देखेंगे इसका सेकेंड पार्ट, ठीक है, और देखेंगे पैरालंपिक से जुड़े हुए कुछ तथ्य। तो ऑल द बेस्ट, ऐसे ही वीडियोस आपके साथ हम पहुँचाते रहेंगे अपने चैनल के माध्यम से। धन्यवाद दोस्तों।